क्या अब satyapal malik गिरफ्तार हो जाएंगे? क्या satyapal malik ने जो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी पर खुलासा किया है, क्या अब बहुत जल्द ईडी CBI की रेड पड़ेगी? क्योंकि लगातार देखा जाए कि जो भी बीजेपी सरकार को घेरता है या भारतीय जनता पार्टी पर सवाल खड़े करता है, उसके घर जो है पुलिस पहुंच जाती है, ईडी CBI की रेड डल जाती है या फिर कहीं ना कहीं उसकी फाइलों को खोल दिया जाता है। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता, स्वागत है आपका SPN9news में। जम्मू कश्मीर के पूर्व गवर्नर, राज्यपाल जिसके हम कह सकते हैं, satyapal malik लगातार जो है अब पुलवामा हमले को लेकर जो है एक के बाद एक बड़े खुलासे कर रहे हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि satyapal malik अब क्यों बोल रहे हैं? पहले बोलना चाहिए था, पहले दूध का दूध पानी का पानी करना चाहिए था। अगर काश satyapal malik पहले बोल देते तो शायद हमारे जो 40 जवान शहीद हुए थे वो शहीद ना होते। लेकिन इस तरह की बात सामने निकल कर आ रही है कि यहाँ पर satyapal malik ने देश के प्रधानमंत्री को कॉल किया था, उनसे कहा था कि यहाँ पर विमान जो है कहीं ना कहीं सैनिकों को सौंप दिया जाए। इसके बावजूद देश के प्रधानमंत्री ने उन्होंने कहा कि आप चुप रहिए, आप नहीं समझोगे। तो आप समझ सकते हैं कि उसके बाद satyapal malik ने अजीत डोभाल को कॉल किया और अजीत डोभाल ने भी वही बात कही जो देश के प्रधानमंत्री ने कही। लेकिन अगर आप देखें तो satyapal malik अब ये बता रहे हैं कि अगर देश के प्रधानमंत्री उस तरीके के काम नहीं करते तो शायद वो जो 40 जवान शहीद हुए हैं वो शहीद ना होते। यहां पर देखा जाए तो satyapal malik ने घूसखोरी की बात कर दी है कि 300 करोड़ रुपए का घोटाला, जी हां 300 करोड़ रुपए की बात कर दी है कि खरीदना चाहते थे। तो क्या दर्शकों अब ये माना जाए कि बीजेपी पार्टी कहीं ना कहीं चुनाव के पहले पहले satyapal malik पर शिकंजा कसेगी, satyapal malik को गिरफ्तार करवा सकेगी? क्योंकि ये कई बार देखा गया कि जब राहुल गांधी कैम्ब्रिज पहुंचते हैं, कैम्ब्रिज पहुंचने के बाद राहुल गांधी ने जो है लोकतंत्र की हत्या की बात कर दी, तानाशाही की बात कर दी, और जैसे ही कैम्ब्रिज से राहुल गांधी भारत आते हैं उनके घर दिल्ली पुलिस पहुंच जाती है। भारत जोड़ो यात्रा में उन्होंने कहीं ना कहीं जो महिलाओं को लेकर टिप्पणी की थी उसको लेकर जो है पूछताछ की जाती है, सूरत कोर्ट का फैसला आ जाता है, अयोग्य घोषित कर दिया जाता है, ठीक है, और संसद की सदस्यता छीन ली जाती है, यानी कि राहुल गांधी की राजनीतिक करियर को खत्म करने का प्रयास किया जाता है। लेकिन satyapal malik इस वक्त सुर्खियों में है, लगातार उनके इंटरव्यू चल रहे हैं और एक के बाद एक बड़े खुलासे सत्यपाल satyapal malik कर रहे हैं। अब देखना यह होगा कि बीजेपी पार्टी satyapal malik को कैसे रोक पाएगी। आज के लिए सिर्फ इतना ही, देखते रहिए SPN9news।